एनडीए में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। आपको बता दें कि कल एनडीए की बैठक थी और उस बैठक में Mukesh Sahani ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से कहा कि एनडीए में हमारी बात नहीं सुनी जा रही है, अफसर हमारी बात नहीं सुनते हैं, इस वजह से हो सके तो हम इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं। मंत्री Mukesh Sahani कह रहे हैं कि हम इस्तीफा दे देंगे क्योंकि अफसरशाही चरम पर है और एनडीए में उनकी बात सुनी नहीं जा रही है।
नहीं देखिए, एक माननीय मंत्री Mukesh Sahani जी नहीं हैं, इसके पहले भी आपने देखा होगा जेडीयू कोटे से माननीय मंत्री मदन सहनी जी थे, भारी बवाल हुआ था किसी तरह से, फिर डैमेज कंट्रोल किया गया। उन्होंने कहा था कि हमारे चपरासी भी नहीं सुन रहा है, हम मंत्री बनकर क्या करेंगे। ये सत्ता में बैठे हुए सरकार में सभी माननीय मंत्रियों की, जनप्रतिनिधियों की यही हैसियत है। अफसरशाही बेलगाम है तो जनप्रतिनिधियों का कोई सम्मान नहीं है। तो फिर Mukesh Sahani जी ने तो स्पष्ट कहा है, अति पिछड़ा समाज से आते हैं, वहाँ कोई सुनने वाला नहीं है, तो सबकी पीड़ा है।
लेकिन मंत्री तो है ना भाई।
मंत्री हैं तो मंत्री बन करके वो तो कह रहे हैं ना कि हमरा कोई सुन नहीं रहा है, तो लोग तो त्राहिमाम कर रहे हैं। अंदर अंदर जेडीयू बीजेपी के कोटे के मंत्री हों चाहे माननीय विधायक हों, सभी आपने देखा विधानसभा अध्यक्ष जी के साथ क्या हुआ, एक दरोगा एक सिपाही नहीं सुन रहा है। ये स्थिति है भयावह। तो कौन किसी की राजनीति बचेगी? तो सारे लोग Tejashwi Yadav जी के संपर्क में हैं, जानते हैं कि Tejashwi Yadav ही जनप्रतिनिधियों का मान और सम्मान बचा सकते हैं, इसकी बात कर रहे हैं। और वहाँ जो लोग हैं वो तो नवरत्न जो हैं, अधिकारी पदा, अरे अब इतना तो सब चीज़ अगर कह देंगे तो फिर पर्दे में रहने दो, पर्दा न हटाओ, पर्दा हट जाएगी तो राज खुल जाएगा।
कौन कौन संपर्क में है?
इसलिए समय आने पर सब चीज़ आपको, लेकिन ये बजट सत्र जो है ये भारी पड़ेगा। अभी आगे आगे देखिए होता है क्या,
अभी तो बजट सत्र शुरू ही हुआ है,
अंत तो होने दीजिए पहले बजट सत्र।
क्या बजट सत्र के बाद कुछ होगा क्या?
अभी तो देखिए अब सब चीज़ जो है बोल देंगे तो फिर, लेकिन इतना एहसास आप लोग भी सदन में देख लेंगे कि किस तरह से सत्ता पक्ष के ही लोग वहाँ आपस में भिड़ेंगे। अंत में देखिए जो बात हकीकत है वो सब जानते हैं कि जनता के मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav जी हैं, जनता ने तेजस्वी सरकार बनाने के लिए वोट किया था। तो ये जिस तरह से सरकार बनी है, ये सरकार का हश्र तो उस तरह होना ही था। ये गठबंधन में जितने लोग हैं, आज देखिए आदरणीय मांझी जी भी छटपटा रहे हैं, Mukesh Sahani जी लगातार कह रहे हैं, सरकार के कई लोग
मांझी जी मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, बनाइएगा आप लोग।
आदरणीय मांझी जी को तो बना करके किस तरह से अपमानित किया। आज आदरणीय मांझी जी Mukesh Sahani जी की अगर पूछ वहाँ हो रही है तो उनको सम्मान तो आदरणीय लालू प्रसाद जी, Tejashwi Yadav जी ने दिया, लोकसभा में तीन सीट दिया, उनके पुत्र को मंत्री बनाया। तो वो लोग समझते हैं कि उनकी लड़ाई जिस समाज का वो प्रतिनिधित्व करते हैं, जो गरीबों के हक और हकूक की बात है, वंचितों, शोषितों, पीड़ितों, अकलितों की, उसकी लड़ाई Tejashwi Yadav जी ही लड़ेंगे। वहाँ वो भलाई किसी का नहीं कर पा रहे हैं मांझी जी, सहनी जी, उनका क्या वहाँ पूछ है? आप देखिए भाई, आदरणीय मांझी, आदरणीय मुख्यमंत्री हमारे कहने से कोई बनता है?
तो मांझी जी को आप मुख्यमंत्री बनाइएगा अगर आते हैं तो।
मुख्यमंत्री बनाता है जो सदन में जिसको सबसे ज़्यादा रहता है संख्या, वो जब आदरणीय मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री जीतन बाबू मांझी जी को तो सब दिन अभिभावक हम लोगों ने कहा है। आदरणीय जीतन बाबू जी रास्ता भटक जाते हैं बीच बीच में, लेकिन अब उनको एहसास हो रहा है कि यहाँ कुछ नहीं होने वाला है, एनडीए का चारों चक्का पंचर है, कोई भाव कोई नोटिस वहाँ उनको मिलता नहीं है। हम तो जनप्रतिनिधियों के सम्मान की लड़ाई Tejashwi Yadav जी लड़ रहे हैं और वो सबको दिला कर रहेंगे।
आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी थे हमारे साथ और भी अपडेट्स News4Nation के साथ। नमस्कार।